हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से रिक्रूटमेंट आई है और मैं आपको बता दूं आठ नए कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से रिक्रूटमेंट आई हुई है। इस वीडियो में हम लोग पूरी जानकारी देंगे आपको और कोशिश करेंगे कि सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाए। आगे अगर आपको अपने डिस्ट्रिक्ट या फिर आसपास के डिस्ट्रिक्ट के आसपास के ज़िले की इन्फॉर्मेशन चाहिए जहां से टीचर रिक्रूटमेंट आई है, चाहे वो कॉन्ट्रैक्चुअल हो, परमानेंट हो या फिर सेमी गवर्नमेंट स्कूल से रिक्रूटमेंट आई हो, उसकी पूरी जानकारी लेने के लिए आपको क्या करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप पहली बार आए हैं, और आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। एक और काम करना है, आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम जरूर नीचे मेंशन कर देना है। नीचे कमेंट सेक्शन में अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम जरूर लिख दीजिए। तो चलिए, कौन सी नई टीचर रिक्रूटमेंट आई है उसके बारे में जानकारी लेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं, 25 से 45 साल आपकी एज होनी चाहिए तो ही आप जो है इस फॉर्म को भर पाओगे। मिनिमम एज 25 और मैक्सिमम एज जो रखी गई है वो रखी गई है कितनी, 45 साल। तो अगर आप इसके बीच में आते हो तो आप अप्लाई कर सकते हो, पहली बात। दूसरी बात, एक कस्तूरबा गांधी से मेरिट लिस्ट जारी कर दी गई है, वो भी आप वीडियो जाकर चेकआउट कर सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, वहां से जाकर आप देख सकते हो। तो चलिए पीडीएफ ओपन करते हैं, जो ऑफिशियल पीडीएफ इन्होंने रिलीज करी है वो मैं आप तक पहुंचा देता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो चलिए पीडीएफ ओपन हो चुकी है। सबसे पहले आप यहाँ से देख लो, मैं यहाँ पे सर्कल कर रहा हूँ, एक्चुअली रेक्टेंगल बना रहा हूँ। आठ नए कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से रिक्रूटमेंट आई हुई है। किस किस सब्जेक्ट की रिक्रूटमेंट आई है वो पहले मैं आपको दिखा दूं। तो देखिए, पूर्णकालिक शिक्षिका, पूर्णकालिक शिक्षिका, पूर्णकालिक शिक्षिका, पूर्णकालिक शिक्षिका। सब्जेक्ट क्या रहेगा, हिंदी, गणित, विज्ञान और अंग्रेजी विषय की रिक्रूटमेंट आई हुई है। आप यहाँ पे पद का नाम भी देख सकते हो। तो देखिए, पद जो इन्होंने दे रखे हैं वो है तीन, हिंदी के लिए तीन, गणित के लिए पाँच, विज्ञान के लिए दो और अंग्रेजी विषय के लिए चार शिक्षकों की ज़रूरत है यहाँ पे। अब देखिए, अंशकालिक शिक्षिका के लिए कंप्यूटर, जिसके लिए छः पद खाली हैं, वैकेंट है। अंशकालिक शिक्षक या शिक्षिका के लिए स्काउट गाइड एंड शारीरिक शिक्षा, फिजिकल एजुकेशन टीचर जिसे बोला जाता है, पीईटी आप शॉर्ट में जानते हो, तीन शिक्षकों की रिक्रूटमेंट आई हुई है। आगे देखिए, कला क्राफ्ट एवं संगीत या फिर गृह शिल्प, इसके लिए छः टीचरों की रिक्रूटमेंट आई है। लेखाकार के लिए दो और सहायक रसोइया के लिए एक रिक्रूटमेंट आई है। मैंने पहले ही आपको बताया था, पच्चीस से कम अगर आपकी एज है आप एलिजिबल नहीं पाते हो अपने आप को, और पैंतालीस से अधिक आपकी एज नहीं होनी चाहिए। आगे जो कुछ और इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको बता दूं। देखिए, आपका जो मेरिट बनेगा इस तरह से बनेगा। हाई स्कूल में आपके कितने नंबर थे, हाई स्कूल यानी कि टेंथ में, फिर इंटरमीडिएट में, फिर ग्रेजुएशन में, और फिर आपने प्रशिक्षण जो बीएड का मार्क्स है वो और फाइनली जो कस्तूरबा गांधी में अगर आपने कहीं पे काम कर रखा है तो उसके लिए अधिकतम जो अंक हैं वो प्रत्येक वर्ष के लिए दो और अधिकतम तीस अंक होगा, जो भी कम हो वो एलिजिबल हो जाएगा यहाँ पे। तो इसके अलावा देखिए इंटरव्यू के लिए जो है ना सहायक रसोईया का चयन इंटरव्यू के द्वारा किया जाएगा। और बाकी जो सब्जेक्ट है ना जैसे कि हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान के लिए उनके लिए मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है ग्यारह महीने उनतीस दिन के लिए ये आपको जॉब में रखेंगे, याद रखिएगा। इसके बाद फिर से जो है रिन्यू कर दिया जाता है सर्विस, बट ये अलग वाली बात है, इसमें आप दावा नहीं कर सकते हो, ये उनके विवेक पे निर्भर करता है। कुछ और इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं आपको बता दूं। देखिए लिफाफे के ऊपर आपको दो लिफाफा जो है भेज देना है, अंदर में एक बड़ा सा लिफाफा, उसके अंदर दो लिफाफा भेजने हैं, जिसमें फोर्टी टू रुपीज़ का टिकट हर एक पे, दोनों पे फोर्टी टू, फोर्टी टू रुपीज़ का टिकट और आपका एड्रेस मोबाइल नंबर के साथ होना चाहिए। और एक बड़े लिफाफे में आप इन सारे चीज़ों को अंदर में भरोगे। अंदर में क्या होना चाहिए, आपका मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट होना चाहिए, इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके अलावा जो बीएड वगैरह आपने कर रखी है उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके अलावा सी टेट या फिर यूपी टेट, एमपी टेट, कोई भी टेट आपने पास कर रखा है उसके सर्टिफिकेट। इसके अलावा कास्ट सर्टिफिकेट, देखिए इसके अलावा जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट की ज़रूरत होगी, कास्ट सर्टिफिकेट की ज़रूरत होगी, और इसके अलावा कास्ट और इसके अलावा जो है रेसिडेंशियल प्रूफ की ज़रूरत होगी, डोमिसाइल सर्टिफिकेट जिसे बोलते हैं। ये सारी चीज़ों की ज़रूरत आपको होगी। ये सब चीज़ों को अगर आपने अभी तक तैयार नहीं किया है तो पहले इन्हें तैयार कर लें। और एप्लीकेशन जो फॉर्म है यहाँ से आप देख सकते हो, ये देखो आपको यहाँ पे अपनी फ़ोटो चिपका देनी है और ऊपर से थोड़ा सा पार्ट नीचे और थोड़ा सा पार्ट ऊपर में आप सिग्नेचर करोगे, यानी कि इसे स्वप्रमाणित फ़ोटो कहा जाता है। आप अपना नाम, पति का नाम या फिर पिता का नाम जो भी हो, डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे एज आपको अपनी लिख देनी है। नीचे जो है ईमेल आईडी वगैरह। और एक और बात देखिए, बहुत सारे लोग ना कमेंट कर रहे थे कि इस फॉर्म को भरे कैसे। अगर आप लाइव डेमो देखना चाहते हो, एक वीडियो डेडिकेटेड कि हर एक चीज़ में क्या-क्या भरना है, तो नीचे कमेंट करके बस आपको जय हिंद लिख देना है। मैं समझ जाऊंगा कि आपको एक लाइव डेमो चाहिए कि कस्तूरबा गांधी एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे फिल करना है। इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो में प्रिंट आउट कराकर आपके लिए बना दूंगा। अब देखिए सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि ये रिक्रूटमेंट आई कहाँ से है, तो कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कौशाम्बी से आई हुई है। इससे पहले भी मैंने वीडियो अपलोड करी है, आप प्लेलिस्ट ओपन कर लेना, लिंक मैं प्लेलिस्ट की आपको दे दूंगा। प्लेलिस्ट पे जाकर आप सारे वीडियोज़ को चेकआउट कर लीजिए। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय बागपत से रिक्रूटमेंट आई है, इसके अलावा और जगहों से रिक्रूटमेंट, कासगंज हो, इसके अलावा जो है हाथरस से रिक्रूटमेंट आई है, तो उन जगहों पे आप जाकर प्लीज़ चेकआउट कर लीजिए। यूपी में बहुत सारे ज़िले हैं और अलग अलग राज्यों में भी बहुत सारे ज़िले हैं, तो ऐसे में प्लेलिस्ट जाकर जरूर चेकआउट कर लें। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के नाम से मैंने बना रखी है। इसकी लास्ट डेट जो है वो पाँच जून रखी गई है, शाम पाँच बजे तक आपको आवेदन करना है। याद रखिएगा रजिस्ट्री ही कराना है आपको, पोस्ट ऑफिस में जाकर आपको बोलना है कि आपको रजिस्ट्री कराना है या फिर स्पीड पोस्ट कराना है। इसी दोनों माध्यम से आपको एप्लीकेशन करना है। साधारण डाक से नहीं भेजना है। साधारण डाक जो है आपको अंदर में बयालीस बयालीस रुपये का जो टिकट मैंने आप लोगों को समझाया था, अंदर में बयालीस बयालीस डालना है और जो बड़ा सा लिफाफा रहेगा उसको आपको स्पीड पोस्ट कराना है। I hope कि आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर नहीं हुआ है तो नीचे कमेंट करके आप जानकारी ले सकते हो। वीडियो आपने यहाँ तक देखी, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, सहेलियों तक इस वीडियो को शेयर करें, साझा करें और नए आए हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक वाला जो बटन है वो आपको दबा देना है। Thank you so much.